आज के जिन हम लोग इंट्रेसंट ड्रोइंग कैलकुलेड करने के अलग-अलग मैथड समझेंगे ठीक है तो मैथड फॉर कैलकुलेडिंग आई-ओड कितने हैं दो हैं फ्रॉड़क्ट मैथड ने शॉट्कड मैथड ठीक है पहले हम लोग आते हैं किस पर अपने प्रउड़क्ट मैथट पर तो मैसे मैं हमावन चार कॉलब्स बनाये हुए एक देट एक अमांट एक मॉंड एक प्रनुड ठीक है देड हमें अमेशा गिवन होती है मतलब कि product method मतलब हम लोग दोनों method use कर सकते हैं इन में difference एक है product method हम लोग जब dates given होंगी plus equal interval पे होंगी ठीक है तब हम लोग use कर सकते हैं इन दोनों case में shortcut method हम लोग सिर्फ एक ही case में use कर सकते है when equal interval is there equal interval होना चाहिए हमारे drawings करना तभी हम लो average period or shortcut method से अपना IOD calculate कर सकते हैं तो पहले हम लोग आये product method पे यहां पर date given होगी given होगी हां जी ऐसे कि first April को करी थी first May को करी थी first June को करी ऐसे करके date given होगी हम लोग लिखते जाएंगे amount 6000 करी है या फिर 4000 करी है but यह जो drawing होगी हमारी यह हमेशा amount कैसा होना चाहिए amount भी क्या होगा equal ठीक है मतलब की एक और feature मिल गया हमें क्या amount कैसा होगा इसमें equal है ना और similarly average period method का मतलब है कि date देखिए हां लिखते हैं हम लो average and product average के अंदर date कैसे होनी चाहिए equal plus amount कैसा होना चाहिए equal circuit product के अंदर date unequal होगी चलेगा date unequal होगी चलेगा amount equal होगा चलेगा unequal होगा चलेगा ठीक है तो product method हम लो in case ile use कर सकते है average method हम लोग इस case में use कर सकते हैं ठीक है तो यह हो गया इसके अंदर रहाँ पर 4000 भी ूसकता है 3,000 ही वी शकता है हमें कुछ नहीं पता क्योंकि product method के case में हम लोग different date या फिर same date या फिर equal interval या फिर same amount के साथ भी हम लोग calculate कर सकते है अपना आई होगी ठीक है फिर क्या compare to the end of the year months कैसे मैंने 1st April को करी कप करी मैंने 1st April को करी मैंने क्या अपनी करी मैंने drawing ठीक है 1st April से 31st March से हमने compare करा अगले साल की जैसे कि यह कितना सा 2016 2017 से तो 1st April से अभी कितने महीने बाकी है गिनके देखा 1st April to 1st May 1st May to 1st June 2 महीना ठीक है फिर 1st June to 1st July 3 महीना ऐसे करकर के 12 महीने हो गए तो यहां पर फिर वो 12 आएगा फिर जब हम लोग 1st May में करेंगे तो एक महीना निकल गया ना एक महीना कम कर दिया 11 आएगा 1st June पर एक महीना फिर से निकल गया ना कितना 10 हो गया ठीक है तो अब यह फिर हमने करेंगे यहां पर गया प्रोडॉडक कैसे कि इनका प्रोडॉडक कर रहा इसने किया बोला amount in 2 months इनका पीशे multiply amount in 6,000 months कितने 12 कितना आ गया 72,000 यहां कितना आ गया 66,000 यहां फिर कितना आएगा 44,000 ठीक है यहां कितना आ गया 30,000 यहां फिर 60,000 ठीक है तो इस तरह से हम लोग अपना प्रोडॉडक मेचाट में करते हैं ठीक है और इसके further questions हम लोग next videos के अंदर करेंगे अभी बस हमें समझना है क्या एक table बनाएंगे हम लोग एक column होगा date, एक column होगा amount, एक column होगा month, एक column होगा product date given होगी यह 1st April, 1st June, 1st month उसमें लिखा होगा on the first date of every month partner withdrew that amount एक पर्टिकलरमांट लिखा होगा होगा उसकी date हमें यहापा लिखते जाने होगा और यह particular amount होगा को हमें amount के column में लिखते जाना है ठीक है months हम कैसे compare करेंगे ऐसे कि लिखा था 1st April 31st March से कितने महीने बागी है 12th ठीक है जैसे कि है of यहापर 1st May है 1st May है यहाँ पर 31st March से कितने मन्त वाकी है 11 मन्त वाकी है ठीक है तो 11 यहाँ आगया 10 यहाँ ठीक है 1st June से हमने अगर हमने compare कर रहा है फिर हमने amount into month कर आए जिससे हमारा क्या है product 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 of किसकर product चाहिए हमने amount on end month कर ठीक है तो यहाँ पर आगे फिर क्या होगा कि यह जो मैंने product निकाला है इस product यहाँ पर 72,000 आया 44,000 आया 60,000 आया 30,000 आया यहाँ पर इनका मैं क्या करूँ हम यहाँ पर total ठीक है किसका total करा मैंने यहाँ पर product का total product column का total ठीक है तो लिखते है यहाँ पर क्या product वाले column का total ठीक है लिख दिया मैंने product वाले column का total ठीक है into rate कितना हो जो भी rate हो rate of IOD TKG over 100 into कितना करना है हमेशा कितना करेंगे 1 by 12 हमेशा क्या करेंगे 1 by 12 यह क्या होगा हमारा formula for which method for product method मतलब यह सारी क्या होती है calculation यह क्या होता है product method से IOD calculate करने का formula जब हमें calculation पूरी कर लेंगे date की column का यह बे date लिख लेंगे amount लिख लेंगे months compare करके लिख देंगे months into amount कर देंगे जो product रहेगा total करके यह total of product column into rate of IOD over 100 into 1 by 12 और हमारा question का IOD आजाए तो अब इसके further questions जो हम करेंगे वह हम average period method को समझ के करेंगे और next video के अंदर हम लोग shortcut method समझने वाले है so thank you आप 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 आप